आप नदी के जो बहाव है उसके साथ चली उसके बढखिलाफ मत चली है आप डिसपॉइंट होंगे कीप अफगानिस्तान अंस्टेबल इट इस इन यॉर बेनिफिट अज cashmere में कारवाई करने की कुशिश करेगा आज मैं आपको बता रहो हुँ गारत के मफाद मे ने उसको अंस्टेबल रखो जब तक ये लोग आपस में काटते रहेंगे इनकी नजर इंडिया पर नहीं पड़ेगी जिस दिन इन्होंने मार कार्ड बंद कर दी जिस दिन है पीस्फुल हो गए यह लाइक मंकीज ना बंदन है इवाल्ड नहीं है जादा मेंटली तालिबान के पास कोई IT की स्किल सोड़ना है कि कल अपल के लिए काम कर रहें फिर Microsoft के लिए फिर तीसरे देन Google के लिए काम कर रहें देर नोट लाइक दैट उनको तो यह आता है उसने इसलामिक स्टेट जोइन कर लिया जैसको इसलामिक स्टेट पसंद निया उसने तहरी के तालबान पाकिस्तान जोइन कर लिया किसको कुछ पसंद निया उसने दाइश जोइन कर लिया कुछ जोइन कर लिया इनके तो जॉब ऑपरचुनिटी से जॉब रोल ते तरी ग जेनल फैज को जेनल फैज यहाँ नहीं देख रहा कि क्वेटा में अटैक्स क्यों हूरहे हैं हमारे फाजी क्यों भर रहे हैं वह सरकार बनाना जा रहा है काऴुल जेसे कि इमराण घंक Criminal बना दी एक selected प्राइब Link एक selected brother भी यहाँ पर शुरू कर देंगे गेम भई हैंका कि एक ऐसी सरकार इक्तदार में हो काबूल में जो पाकिस्तान की इशारों बना चाहिए दोस्तों मैं हूं मेजर गौरवारी और आप देख रहे हैं defensive offense like करिए subscribe करिए और bell icon दबाना बिल्कुत मैं भूली वाकि जो हिंदुस्तानी है मैं आपसे request करूँगा आप support करिए defensive offense को हम content आपके लिए ऐसे लाते रहेंगे सिर्फ मैं नहीं और भी experts हैं और भी panelists हैं आते रहेंगे आपके लिए top class content लाते रहेंगे आप support करिए और पाकिस्तानियों को ये कहता हूँ कि सुनिया आप report करिए मैं चाहता हूँ आप और report करो आप ये video भी report करो ठीक है लेकिन एक बाद ध्यान रखना आ के देखना defensive offense क्योंकि बेटा जलील तुम यहीं पे होते हो जहंत स्टोरी ऐसी हुई कि मुल्ला वरादर को पढ़ गई गोली उसको गोली मार दी मुल्ला वरादर को किसने मारी हकानियों ने मारी वही हकानी जो पाकिस्तान के जिगर के टुकडे जो पाकिस्तान के सगे और तालिबान का हिस्सा हकानी कोई दी थी न, पूरा काबुल का समालना, सेक्यूरिटी और उसी हकानी ने अपने बॉस को गोली मार दी मुला बरादर ने डिफेंसेव ओफेंस के वीडियो में यही बात बोली थी कि बकरा कटेगा तब बकरा तो कट गया, 15 अगस्त तो बकरा कट गया लेकिन बट नहीं पाया ठीक से अभी तक, क्यों नहीं बट पाया? क्योंकि एक्तिदार की भूग है एक हवस है कंट्रोल की और हर जगे होती है सिवलाई सोसैटीज में होती है अमेरिका में भी है चीन में भी है भारत में भी है फ्रांस में भी है रूस में भी है हर जगे है लेकिन उस लेवल का नहीं है जिस लेवल का अफगानिस्तान में है कि बीच अफगानिस्तान में प्रेजडेंशल पैलिस में हैं आप लोग बहस हो एक एफ 47 निकले और एक दूसरे को गोली मारने की कोशिश तो बेसिकली मुल्ला वरादर को एसासिनेट करने की कोशिश करी थी हकानी होना मामला हद से आगे निकल गया तो जनरल फैज फ्लाइट पकड़के पहुँच गया एक और चीज मैं कहना चाहता हूँ ना कि अफगानिस्तान ट्रेडिशनली अंस्टेबल रहा है अमेरिकन्स ने सबसे बड़ी गलती क्या करी मैं आपको बताता हूँ अमेरिका ने एक अंस्टेबल चीज को स्टेबल करने की कोशिश करी वो कभी स्टेबल होगा नहीं क्योंकि क्या होता इसके पहले कि वापस तालिबान की इंटरनल डाइनेमिक्स मैं मैं यह बताना चाहता हूँ कि जोची स्टेबल नहीं हो सकती अगर आप जवरन उसको स्टेबल करने की कोशिश करेंगे इट विल रियाक्ट एडवरसली आप आम के पेड़ आप आम का पेड़ लेकर अगर आप रेगस्तान में लगाएंगे तो आम का पेड़ वहाँ पे जिन्दा नहीं रह सकता वो फलेगा फूलेगा नहीं आप मीठी मीठे पानी की मचली को अगर आप खारे पानी में डालनेंगे मचली मर जाएगी वाईसे वरसा इस आल्सो ट्रू खारे पाने की मचली मीठे पाने देखें मैं क्या कह रहा हूँ कि नए अचा सुनो चैनल को सब्सक्राइब करो उसके बागा घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस नहोपाई तैंक यू ये बंदरबाट जो चल रही है ना अफगानिस्तान में इसी लिए और ये बंदरबाट बढ़ेगी और अगर जनरल फैज इनकी दोस्ती भी करवा देते हैं मैं वैभव आपको गैरंटी के साथ कह रहा हूँ मानिए मेरी बात ये जादा देर नहीं चलेगी ये फिर एक महने के बाद लड़ेंगे इनके नेचर में लड़ाई लड़ना तालिबान लड़ाके हैं जंगजू हैं टेर्रिस्ट हैं उन्होंने लड़ाई लड़ी है अब आप उनसे कहरें कि नहीं आप एक काम करिये आप न जड़ा सीवरेज सिस्टम है ना काबूल का ज़र उस पर ध्यान दीगे विजली कैसे आती है उनको क्या मतलब विजली कैसे आती है उनको क्या मतलब कि सीवरेज कैसे चलता है उनको क्या मतलब एकलिकल्चर कैसे टैक्स है अगर आपको पाकिस्तान को माग देनी है तो अफगानिस्तान has to be kept unstable अभी लोग जाएंगे टीवी पे और बोलेंगे भारप का मेजर ने ये बोलाई इनकी यादत है ना फाल्तू के लोग हैं लाहोर जाफरानी जो है तो मैं क्या policy बताऊंगा भारत की लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसमें बहुत एक बड़ी problem है जो इंडिया की सोच है अफगानिस्तान को लेकर मुझे लगता है कि इंडिया को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी आप नदी के जो बहाव है उसके साथ चलिए उसके बरखिलाफ मत चलिए आप डिसपॉइंट होंगे कीप अफगानिस्तान अंस्टेबल इट इस इन यूर बेनेफिट ये बात थोड़ी सी क्रूल लगी यार ये बड़ी निर्दै सी बात कर रहा है बड़ी अजीब सी ना लड़ाई जगड़े की बात कर रहा है कि कीप अफगानिस्तान अंस्टेबल मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ फिर्स अफ़ल यू कैनाट कीप इट स्टेबल रूस ने कोशिश कर ली अमरीका ने कोशिश कर ली तालिबान भी कोशिश कर रहा है यू कैनाट कीप इट स्टेबल एक्सेप्ट दे फैक्ट आट यू कैनाट कीप अफगानिस्तान स्टेबल और हेल्प इंडी स्टेबलाइजिग करते रहा उसको देखेंगे बाद में क्या हो इतिहास गवा है जो तारीक है ना तारीक गवा है स्टेबिलिटी के अपने स्पिन ओफ होते है अमरीका स्टेबल है अमरीका बाहर जंगया कर रहा है ये बात सच है ना ठीक है कोई भी एंपाइर आप इंडिया में मुगल एंपाइर को ले ली उसने कॉंक्वेस्ट कहां से करना शुरू करी थोड़ी बहुत अकबर के टाइम पे बावर के टाइम पे लड़ाया हुई शाजाहां जहांगीर के टाइम पे थोड़ा बहुत होता रहा जादा नहीं हुआ असली खून खराबा और अंग्जब के टाइम पे हुआ क्यों इसलिए नहीं कि वो एक रिलिजिस फनैटिक था बात यह होती है कि जब स्टेविलिटी आ जाती है ना तब आपको आईडियाज आने लगते है तब आपका दिमाग चलने लगता है कि अब क्या करूँ पैसे तो आ रहे हैं मेरे पास अब क्या करूँ वाट नेक्स्ट अमबिशिस पीपल और वरी डिंजरिस वें दे वे कम स्टेवल तो कश्मीर के बारे में हो कह रहा है हमारे वेस्टन बॉर्डर शांतरे और कश्मीर में किसी तरीके से इसका दखल हो जाए तालिबान का जिस दिन तालिबान स्टेवल हो गया उसके च्छे मैने के अंदर ये कश्मीर में कारवाई करने की कोशिश करेगा ये आज मैं आपको बता रहा हूँ दिक्कत हो जाएगी बहुत ज़दा आपको देखे बात ये है कि इंडियन आर्वी है वहाँ पे कश्मीर में अच्छी तालात में है तो ऐसा नहीं कि कुछ कर पाएंगे लिकिन सौ कोशिश करेंगे एक दो अंदर आ जाएंगे फिर आपके पुलवामाटाइट के अटाक्स करेंगे पाकिस्तान चाहता ही है वरना काबूल किसको जाना चाहता है आप ये देख लीजिए कि इमरान खान को मिलना चाहता है मुलावरादर से और कौन-कौन से लोग हैं जो मिल सकते थे पॉलिटिशन्स मिल सकते थे सोशल वर्कर्स मिल सकते थे फॉरन आफिस के लोग मिल सकते थे आई-स-ाई का चीफ जाता है क्यों जाता है जिस दिन पाकिस्तान के पैर बैड गए काबूल में जिस दिन तालिबान स्टेबल हो गया भारत के लिए खत्रा है बेस्ट इस टो कीप अफगानिस्तान परपेचुली अंस्टेबल जब तक लोग आपस में काटते रहेंगे इनके नजर इंडिया पे नहीं पढ़ाएगी जिस दिन इन्हों ने मारकाट बंद कर दी जिस दिन एपीसफुल हो गए दियालेक मंकीज ना बंदर हैं इवाल्ड नहीं है जादा मेंटली और सोशली तालिबान वाले दियालेक मंकीज आप बंदरों को पुरानी कहावत है फैमली चैनल है इसलिए मैं कुछ बोल नहीं सकता बंदरों को और हल्दी के बारे में आज हर हिंदुस्तानी मुसल्मान को अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए कि उसे अपने मख़ब में इसलाह प्रिफॉर्ण और जिद्द पसंदी पॉलर्निटी चाहिए या पिछली सदियों के वहशीपन का इकदार मैं हिंदुस्तानी मुसल्मान हूँ और जैसा कि मिर्जा गालिब एक अर्सा पहले फर्मा गए है मेरा रिष्टा अल्ला मियां से बेहत बेतकल्फ है मुझे सियासी मख़ब की कोई जरूरत नहीं है हिंदुस्तानी इसलाम हमेशा दुनिया भर की इसलाम से मुख्तलिफ रहा है और खुदा वो वक्त न लाए कि वो इतना बदल जाए कि हम उसे पहचान भी न सकें अच्छा सुनो चैनल को सब्सक्राइब करो उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिसना हो भाई थैंक यू अच्छी बात बुली आपको अच्छी लगी तो एसे थोड़ा मार दीजे हाता थोड़ा सा मार दीजे